नमस्कार स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अपने घर पर सुरक्षित होंगे, लॉकडाउन के नियमों का पालन करते होंगे और इसके साथ साथ अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। आज की वीडियो में सरल रेखा का ज़बरदस्त सवाल मैं बताने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त। अब इससे हाई लेवल का क्वेश्चन सरल रेखा से एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। तो आप लोग एक काम करिए, आखिरी तक बने रहने का मूड बना लीजिए और जो सवाल मैं पढ़ाने जा रहा हूँ इसको भी समझने का मूड बना लीजिए, क्योंकि किसी काम को करने से पहले उस काम को करने के लिए मूड बनाना होता है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं माइंड सेटअप करना होता है। तो आप अपना माइंड सेटअप कर लीजिए कि I am going to learn straight line question जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आते हैं सीधे अपने सवाल पर, लेकिन इस सवाल को शुरू करने से पहले एक बात याद आ गई। चैनल पर नए दर्शकों से अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी की बटन दबा दें ताकि इस तरह की वीडियो उनके मोबाइल तक लगातार रोज़ रोज़ जाती रहे। ठीक है, सवाल देखिए। किसी त्रिभुज जिसकी भुजाएं four x minus seven y plus ten equal to zero, x plus y equal to five तथा seven x plus four y equal to fifteen है, का लांबिक केंद्र क्या है? कितना गजब का सवाल है कि लांबिक केंद्र जब पूछेगा या लंब केंद्र पूछेगा तो मैं आपको एक तकनीकी बता दे रहा हूँ। इस तकनीकी का इस्तेमाल करके आप बड़े ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा फायदा ले लो, ले लेना बेटा, ले लेना, बता रहा हूँ, देखो ध्यान से। भुजा, एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं four x minus seven y plus ten equal to zero and दूसरी वाली भुजा x plus y equal to five, तीसरी वाली भुजा seven x plus four y equal to fifteen. देखो त्रिभुज में तीन भुजा होती है, सही बात है, एक भुजा ये, एक भुजा ये, एक भुजा ये, <clears throat> और त्रिभुज का लंब केंद्र पूछ रहा है। भाई साहब, एक शब्द लंब केंद्र सुन करके आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये दोनों आपस में समकोण होंगे। लंब केंद्र में क्या होता है? समकोण का कंडीशन होता है ना। क्या होता है? समकोण का कंडीशन। समकोण का कंडीशन मतलब दो रेखाएं परस्पर लंबवत, और अगर दो रेखाएं लंबवत हैं तो इन दोनों रेखाओं ने आपस में क्या किया होगा? अदला बदली। किस चीज़ का? गुणांकों का अदला बदली। अब तुम लोग समझ नहीं पा रहे हो व्हाट इज अदला बदली, तो एक्सचेंज किया होगा इन्होंने अपने अपने को से को कोफिशिएंट का, ठीक है। यानी इन लोगों ने, इन रेखाओं ने, जो रेखाएं आपस में लंब केंद्र बना रही होंगी, वे दो रेखाएं आपस में ज़रूर अपने एक्स और वाई के गुणांकों को रिप्लेस कर चुकी होंगी। जरा देखते हैं इसमें, इसमें क्या ऐसी नौबत है? नहीं है, क्योंकि यहाँ तो एक्स और वाई का गुणांक कुछ है ही नहीं, एक है, एक की जगह यहाँ कुछ और है। जरा इसमें, जरा इसमें मेरे दोनों हाथ के ऊपर देखना बेटा, देख रहे हो, इनका जो गुणांक है चार और सात, क्या इनके गुणांक में चेंज हो गया है? यहाँ चार शुरुआत में है तो यहाँ चार बाद में है, यहाँ सात बाद में है तो यहाँ सात पहले है, यहाँ बीच का चिन्ह माइनस है तो यहाँ बीच का चिन्ह प्लस है। मतलब मेरे बाएं हाथ के ऊपर, मेरे दाएं हाथ के ऊपर, दोनों हाथ में आप देखेंगे जो इसकी शकल है, अगर आपस में बदला बदली कर दिया जाए तो इसकी शक्ल बन जाएगी। केवल एक्स वाई का पोर्शन, या टेन और फिफ्टीन को छोड़ देना है, केवल एक्स और वाई के एरिया में देखिए आप, इन्होंने अपनी अदला बदली किया है, चिन्ह भी बदल दिया और गुणांक भी बदल दिया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये रेखा और ये रेखा दोनों आपस में क्या है, लंब है। लंब का मतलब एक दूसरे पर नब्बे अंश का कोण बना रही हैं। तो अब इन्हीं दोनों रेखाओं का प्रतिच्छेद बिंदु निकाल लो भैया, आ जाएगा आंसर। अब प्रतिच्छेद बिंदु निकालने के लिए सरल तरीका विलोपन विधि कैसे निकलता है, ध्यान से देखो। चार का गुणा इस पूरे समीकरण में और इस सात का गुणा इस पूरे समीकरण में, तो सात चौक अट्ठाईस यक्स, सात सत्ते उनचास वाई, सात दहाई में सत्तर बराबर जीरो। चार के गुणा उस पूरे में करके यहाँ लिखो, चार सत्ते अट्ठाईस यक्स, चार चौक सोलह वाई प्लस में है। अब पंद्रह उधर है तो हम सोच रहे हैं कि पंद्रह बाएं पक्ष में ले लें तो माइनस पंद्रह हो जाएगा, दिमाग लगाओ, प्लस पंद्रह जब इधर आएगा माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह में जब चार के गुणा होगा माइनस पंद्रह चौका साठ, घटाओ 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 घटाओ, काटो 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 काटो, माइनस उनचास माइनस सोलह हो गया माइनस पैंसठ, शायद पैंसठ हुआ कितना, अरे नौ छः पंद्रह, चार एक पाँच एक छः, इतना वाई बराबर प्लस साठ प्लस सत्तर, सात छः तेरह एक सौ तीस, ठीक है, लेकिन बाएं पक्ष में बराबर जीरो और पैंसठ वाई बराबर एक सौ तीस, ये माइनस उधर जाएगा माइनस और ये पहले से माइनस है, दोनों का माइनस चिन्ह कट जाएगा माइनस वन से गुणा होने पर, पैंसठ दूना एक सौ तीस वाई बराबर दो आ गया। वाई का यह मान दो उसमें रख लो, चाहे इसमें रख लो, चाहे उसमें रख लो, एक ही बात है, ठीक है। तो वाई का मान दो हम इसी में रख लेते हैं, दो रखेंगे तो सात दूनी चौदह माइनस चौदह, दस में से चौदह घटेगा तो कितना आएगा, माइनस चार, माइनस चार इधर जाएगा तो कितना आएगा, प्लस चार, प्लस चार को ये चार काटेगा तो यक्स की वैल्यू आ जाएगा वन। इसमें नहीं रखना, केवल उसमें और इसमें रखना, ठीक है। तो यक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू टू आता है। लंब केंद्र आपको मिल गया कितना कामा कितना, one comma two, one comma two, ये हो गया आपका आंसर बेटा। विकल्प कौन सा सही है? विकल्प इसका ये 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 डी वाला सही है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपने मेरी बात सुनी, समझी, अच्छी लगी हो तो भाई साहब कमेंट में लिखना, क्योंकि हम आपको पढ़ाते हैं तो हमें जानने का भी हक बनता है कि मेरे पढ़ाने का असर आप पर अच्छा जा रहा है कि कुछ नहीं पता चल रहा है, ठीक है। शुक्रिया।